VIDEO 3Q। और आज की VIDEO 3Q में EXERCISE 3.7 के क्वेश्चंस 4, 5, 6 एंड 7 सॉल्व करेंगे। वीडियो थ्री बी में हम क्वेश्चन 1, 2, 3 सॉल्व कर चुके हैं। ठीक, तो क्वेश्चन नंबर 4 है इसका, determine the smallest 3 digit number which is exactly divisible by 6, 8 and 12। ठीक, तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन सिंपल है, जब भी इस तरह क्वेश्चंस हों तो समझ जाना कि उसमें एलसीएम फाइंड करना है और एलसीएम के बाद भी कुछ होता है वो हम आपको समझाते हैं। ठीक, तो पहले तो आप क्या करें, पहले आपको क्वेश्चन समझा देता हूँ कि कह रहे हैं ऐसा नंबर आपको बताना है 3 डिजिट में कि वो 6, 8 एंड 12 इन तीनों से डिविजिबल हो जाए, इन तीनों से डिविजिबल हो, नंबर बात। और तीसरी बात यह है, दूसरी बात यह है कि 3 डिजिट को होना चाहिए वो। तो पहले तो आप क्या करें, इसका एलसीएम फाइंड आउट करें 6, 8 एंड 12 का। ठीक, तो 6, 8 एंड 12 का, तो 2 3 जा 6, 2 4 जा 8 और 2 6 जा 12। 2 का टेबल इसमें तो जाएगा तो इसको ऐसे नोट किया, 4 में 2 टाइम्स और 6 में 3 टाइम्स। ठीक है, फिर 2 से ये इसको ऐसे नोट किया, 2 का 2 वन जा 2 और 3 ऐसे नोट किया, फिर 3 का टेबल 3 में 1 टाइम्स इसको ऐसे नोट किया, फिर 3 में 1 टाइम्स। ओके, तो एलसीएम, इसके एलसीएम में लिखा, तो एलसीएम ऑफ 6, 8 एंड 12, तो 2 कितना है 24। लेकिन 24 तो 2 डिजिट नंबर है, 3 तो है नहीं। तो स्टूडेंट्स इसमें हमको करना क्या है, अब हमको करना है मल्टीपल ऑफ 24। तो आप मल्टीपल ऑफ 24 निकालें, तो 24 के मल्टीपल्स क्या हैं, 24, 48, 72, 96 और 120। तो 24 की मल्टीप्लाई 1 से की, फिर 2 से की, टू, अ, ट्वेंटी फोर वन जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर टू जा फोर्टी एट, थ्री जा सेवेंटी टू, फोर जा नाइन्टी सिक्स और फाइव जा वन ट्वेंटी। ठीक, और आगे कर सकते हैं, लेकिन हमको स्मॉलेस्ट बताना है, तो 1 2 3 डिजिट है इसमें, 1 2 0, ये इसका आंसर है। तो therefore smallest 3 digit number is 120 which is exactly divisible by 6, 8 and 12। ठीक, तो क्वेश्चंस कैसी हों आप ऐसे कर सकते हैं। ठीक, अब क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन नंबर 5 है वो भी सेम इसी तरह है, लेकिन उसमें स्मॉलेस्ट नहीं पूछ के ग्रेटेस्ट पूछ रहे हैं। ठीक है, तो क्वेश्चंस सिंपल इसी तरह है। तो 6, 8, 12 है। तो पहले तो आप क्या करें, फर्स्ट पहले हम क्या करेंगे, we find the LCM of 8, 10 and 12। पहले तो आप क्या करें, 8, 12 एंड 10 का आप एलसीएम फाइंड करें, एलसीएम फाइंड करना है हमको। तो इसका एलसीएम फाइंड किया तो 2 का टेबल 8 में 4 टाइम्स, 10 में 5 टाइम्स और 12 में 6 टाइम्स।
ठीक, फिर टू का टेबल फोर में टू टाइम्स, फाइव को ऐसे नोट किया, सिक्स में थ्री टाइम्स, टू का टेबल टू, टू में वन टाइम्स, फाइव को ऐसे नोट किया, थ्री को ऐसे नोट किया, फिर थ्री का टेबल थ्री में वन टाइम्स, फाइव को ऐसे नोट किया क्योंकि फाइव में जाता नहीं है, फिर फाइव का टेबल फाइव में वन टाइम्स। ओके, तो एलसीएम कितना है इसका, टू टू टू, यानी कितना आया वन ट्वेंटी। तो अब क्या करना है हमको, अब हमको बताना है greatest three digit number, greatest three digit number. तो स्टूडेंट्स क्या करना है हमको, पहले तो हम एलसीएम हमारा जो आया है वन ट्वेंटी, ठीक है, लेकिन वन ट्वेंटी में कितने वन टू थ्री हैं, लेकिन थ्री तो हैं डिजिट इसमें, लेकिन हमको बताना है ग्रेटेस्ट बताना है। तो स्टूडेंट्स ग्रेटेस्ट के लिए क्या करेंगे, पहले मल्टीपल, अब वन ट्वेंटी के मल्टीपल फाइंड आउट कर लें। तो वन ट्वेंटी के मल्टीपल कितने आएंगे, वन ट्वेंटी वन जा वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी टू जा twenty four, two forty, one twenty three जा थ्री सिक्सटी। इस तरह से इसका टेबल <clears throat> वहाँ तक फाइंड आउट किया जहाँ तक थ्री अंक तक आ जाए, थ्री डिजिट आ जाए, तो नाइन सिक्स ज़ीरो, ठीक है। जैसे ही फोर डिजिट आएंगे तो हमको चाहिए नहीं फोर डिजिट का, हमको चाहिए थ्री डिजिट का, तो ये सबसे बड़ा है ना, तो कह सकते हैं therefore the greatest three digit number is nine six zero which is divisible by eight ten and twelve. ठीक, तो क्वेश्चन फोर और क्वेश्चन फाइव सेम था। ठीक, question number six, the traffic lights of three different road crossing change after every 48 second, 72 seconds and 108 second respectively. If they change simultaneously at 7 a.m., at what uh, time will they change simultaneously again? Simultaneously मतलब एक साथ, इसका मीन्स ये होता है। ठीक, तो स्टूडेंट्स क्या है, तीन ट्रैफिक लाइट हैं, ठीक है, वो 48 सेकेंड्स बाद इनका टाइम दिया है कि इतने सेकेंड्स बाद वो क्या होती हैं, लाइट्स जलती हैं। ठीक, अब आपको ये बताना है कि if they change simultaneously at seven A M, तो at what time will be, अगर सेवन ए एम पर वो चेंज होती हैं तो उसमें क्या टाइम रहा होगा। If they change simultaneously at seven A M, at what time will they change simultaneously again. अगर सेवन ए एम पर वो चेंज होती हैं तो कितने टाइम बाद चेंज होंगी वो एक साथ। ठीक, तो पहले तो आप क्या करें, फोर्टी एट, सेवेंटी टू और वन ज़ीरो एट, इसका एलसीएम फाइंड आउट करें। जैसे एलसीएम करते हैं ना फाइंड आउट, वैसे एलसीएम फाइंड आउट करें इसका। और जब भी आप ध्यान रखना इस बात का, जब भी आप से पूछें इस तरह क्वेश्चंस में, ठीक है, तो आपको एलसीएम ही फाइंड आउट करना होगा उसमें। ठीक, अब करना क्या है इसमें देखते हैं।
इनका एलसीएम फाइंड आउट किया तो एलसीएम सिंपल है, कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। तो एलसीएम कितना आया, फोर थ्री टू सेकेंड्स, सब सेकेंड्स में है तो ये भी सेकेंड्स में आएगा। तो after three four three two seconds the lights change simultaneously, सही है, फोर हंड्रेड थर्टी टू सेकेंड्स। अच्छा, फोर हंड्रेड थर्टी टू सेकेंड्स में सेवन मिनट्स और बारह सेकेंड होते हैं, ठीक है, सेवन मिनट्स और बारह सेकेंड होते हैं। देयरफॉर द टाइम, अब होते कैसे हैं आपको बता देता हूँ। देखो अब करना क्या है इसमें, कितना है फोर थ्री टू, ये सेकंड है, ठीक है। जब भी सेकंड को मिनट में चेंज करते हैं स्टूडेंट्स तो ध्यान रखना सिक्सटी से डिवाइड करते हैं, और सिक्सटी से जैसे डिवाइड करेंगे तो सेवन मिनट और प्लस बारह सेकंड ये आएगा, ठीक। तो therefore the time seven A M, या हम कह सकते हैं प्लस सेवन ए एम में सेवन मिनट्स जोड़ लूँ क्योंकि इतने टाइम के बाद वो एक साथ जलेंगी, तो सेवन मिनट और बारह सेकेंड, तो सेवन ए एम सात मिनट और बारह सेकेंड, ठीक है, seven minute, seven over seven minute फिर ट्वेल्व सेकेंड्स के बाद जलेंगी वो ए एम पे, ठीक। इस तरह से ये इसका आंसर होता है। अब क्वेश्चन नंबर सेवन है, क्वेश्चन नंबर सेवन है। तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन लेकर क्वेश्चंस अगर आपको फोर फाइव या सिक्स में कोई भी डाउट हो, क्वेश्चंस हो तो पूछिए मुझसे। क्वेश्चन नंबर सेवन करते हैं। Three tankers contains four zero three litres, four three four litres and four six five litres of diesel respectively. Find the maximum capacity of a container that can measure the diesel of the three containers exact number of times. Simple है, ठीक। जब भी बात मैक्सिमम की हो तो आप जानते हैं हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालना होता है वहाँ पर एच सी एफ। ये आपको मैंने क्वेश्चन नंबर टू और क्वेश्चन नंबर वन में आपको मैंने बताया था कि जब भी हाईएस्ट, जब भी मैक्सिमम या लॉन्गेस्ट पूछे क्वेश्चन में तो आप समझ जाना कि आप उसमें क्वेश्चन में हाईएस्ट कॉमन फैक्टर्स पूछ रहे हैं, ठीक है। तो मैंने लिखा है इसको, for finding the maximum capacity of container we have to find highest common factor of four zero three, four three four, four six five, ठीक। अब फोर जीरो थ्री के प्राइम फैक्टर किए और फोर थ्री फोर के प्राइम फैक्टर किए और फोर सिक्स फाइव के प्राइम फैक्टर किए, कैसे किए देखते हैं इसको। थर्टीन का टेबल, अब देखो स्टूडेंट्स इसको टू से डिविजन नहीं होगा, थ्री से होगा, फोर और थ्री सेवन होते हैं, नहीं होगा। इस तरह से चेक करते जाएंगे करते जाएंगे, ना ही ये इलेवन से होगा, ठीक है। आपको मैंने बताया था, सब रूल्स बताए आपको मैंने, ठीक है। तो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक। तो फिर इसको 11 से करेंगे नहीं होगा, 13 से करेंगे हो जाएगा। 13 का टेबल 14 में, 13 का टेबल 14 वन टाइम्स आएगा, 3 टाइम्स, 13 थ्री जा 39, 1 बचा 1 कैरी हो गया ना, 1 कैरी तो 13, 13 में जा 13। और 31 क्या है, प्राइम नंबर है, और प्राइम नंबर अपने ही नंबर से डिविजिबल होता है, तो 31 वन जा 31, ठीक। ऐसे इसको किया डिविजिबल। अब 2 का टेबल 4 में 2 टाइम्स, 3 में 1 टाइम्स और 14 में 7 टाइम्स, ठीक है। अब 2 1 7 ये 7 से होता है डिविजिबल, तो से इस 7 का टेबल 31 टाइम्स और 31 का टेबल 31 में 1 टाइम्स, ओके। ऐसे इसको 4 6 5, 3 का table 1 5 5 5 times और 5 का टेबल इसमें 31 टाइम्स और 31 का 31 में 1 टाइम्स। तो अब कॉमन क्या है तीनों में, 31 इसमें है, 31 इसमें है और 31 इसमें है। तो highest common factor H C F कितना है, 31 आया। हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कितना है इसका, 31। तो ये इसका आंसर है। तो therefore the, therefore 31 litres of container is required to measure the quantity, ठीक। तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 7 यहाँ कंप्लीट होता है और क्वेश्चन 1 2 3 हम VIDEO 3B में सॉल्व किए थे हमने, और आज VIDEO 3Q में हमने question 5 6 7 and question 4 solve किए। तो स्टूडेंट्स इन क्वेश्चंस को लेकर कोई डाउट हो, सही है, क्वेश्चन नहीं समझ में आए तो मुझसे पूछें, ठीक है। आप नोटबुक में डायरेक्ट नोट मत करना। मैंने कई बार आपको समझाया है कि स्टूडेंट्स पहले आप, पहले आप क्या करें, पहले उस, पहले आपको मैंने हर वीडियो में लिखता हूँ, ये स्टेटमेंट लिखता हूँ कि पहले आप उसको देखें, समझें, उसके बाद नोट करें। नहीं समझा तो मुझसे पूछें आप, ठीक। बार बार आपसे कहता हूँ कि वीडियो नहीं समझ में आए मुझसे पूछें, क्वेश्चंस में कोई डाउट हो मुझसे पूछें, क्वेश्चंस क्लियर ना हो मुझसे पूछें, बिना समझे क्वेश्चंस को नोट ना करें, ठीक। मेरा व्हाट्सएप नंबर है, उस पर कहें सर ये क्वेश्चंस नहीं समझ में आया, फिर से एक्सप्लेन कीजिए, अगेन एक्सप्लेन कीजिए, मैं अगेन एक्सप्लेन करूँगा, ठीक। और स्टूडेंट्स ये क्वेश्चंस जो EXERCISE 3.7 है, ये इस एक्सरसाइज में 11 क्वेश्चंस हैं और सभी क्वेश्चंस वर्ड प्रॉब्लम पर बेस्ड हैं, ठीक है। और ये क्वेश्चंस इजी नहीं है और इतने डिफ़िकल्ट भी नहीं है, ठीक है। अगर इजी नहीं है तो इतने डिफ़िकल्ट भी नहीं है। तो क्वेश्चंस अगर आप समझ जाते हैं तो उतना टाइम नहीं लगेगा सॉल्व करने में। तो स्टूडेंट्स क्वेश्चंस EXERCISE 3.7 के सभी क्वेश्चंस को अच्छे से करना और समझ के करना। कोई डाउट हो मुझसे पूछें, ठीक। और कल वीडियो थ्री एस होगी और उस वीडियो में क्वेश्चंस, नेक्स्ट क्वेश्चन होंगे, यानी कि EXERCISE 3.7 कंप्लीटली सॉल्व कर देंगे, ठीक। तो स्टूडेंट्स डाउट हो मुझसे पूछते रहिए, ठीक। और मेरा प्रयास है कि मैं अपनी बात को, अपने क्लास को बहुत अच्छे से प्रेजेंट करूं, बच्चों को समझ में आए, ठीक। इसलिए मैं रोज़ चार क्वेश्चंस या पांच क्वेश्चंस ही अपलोड करता हूं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, मैं नहीं चाहता हूं कि आप पर गणित एक बोझ बने। मैं चाहता हूं कि आप अच्छे से पढ़ें, इंटरेस्टिंग पढ़ें और इस सब्जेक्ट को बोरिंग सब्जेक्ट ना बनाएं। मैं बार बार आपको मैसेज करता हूं कि please complete your work, please complete your work करता हूं ना। तो स्टूडेंट्स, मेरी क्लास को सीरियसली लें और मैथ, मैथ एक ऐसा सब्जेक्ट है कि इसमें प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट होती है। बिना प्रैक्टिस के, बिना प्रैक्टिस के मैथ में कुछ नहीं है, ठीक। तो प्रैक्टिस करते रहिए। जो जो टेस्ट मैं लेता हूँ, असाइनमेंट लेता हूँ, उसको प्लीज़ दें, ठीक। जितने असाइनमेंट हैं, टेस्ट हैं, अगर कोई क्वेश्चंस में डाउट है तो पूछ सकते हैं मुझसे असाइनमेंट में, सर ये क्वेश्चंस नहीं समझ में आ रहा है तो आप समझा दो, तो मैं उस तरह क्वेश्चंस कोई दूसरा समझा दूंगा। लेकिन प्लीज़ करें आप। अगर आप मान लो ट्वेंटी में आपके फाइव मार्क्स आते हैं तो नेक्स्ट टाइम में आप इम्प्रूव करेंगे, ठीक। तो टेस्ट दें, असाइनमेंट दें और मेरी वीडियोस को अच्छे से देखें, ठीक। Okay, bye, thank you.